उपरोक्त वस्तुओं के अतिरिक्त क्या आपको प्रतिदिन अपने चारों ओर ऐसे कोण दिखते हैं? बच्चों, ये खुली किताब है। क्या आप देख सकते हैं? ये एक रेखा है, ये और एक रेखा है। वे कोने में इस बिंदु पर एक दूसरे से मिलती हैं। ये रेखाएँ एक कोण बनाती है। यहाँ दो रेखाएँ बी ए और बी सी किसी कोण की भुजाएँ कहलाती है। दोनों भुजाएँ एक समान बिंदु पर मिलती हैं। इस उभयनिष्ठ बिंदु को कोण या शीर्ष कहते हैं। इस आकृति में शीर्ष बिंदु बी है। किसी भी कोण का नाम पढ़ते समय बीच में शीर्ष बिंदु होना चाहिए। उदाहरण के लिए हमें इसे कोण एबीसी के रूप में पढ़ना होगा। कोण का नाम लिखते समय हम कोण इस शब्द के लिए एक प्रतीक का उपयोग करते हैं। यहाँ हम कोण को एबीसी के रूप में लिख सकते हैं। बच्चों, क्या हम इसे सीबीए कह सकते हैं? हाँ, हम कोण को इस प्रकार से भी पढ़ सकते हैं। याद रखें कि शीर्ष बिंदु को दर्शाने वाले अक्षर को हमेशा बीच में रखना चाहिए। अतः हम कोण को सी ए बी के रूप में नहीं पढ़ सकते। इसे ए बी सी या सी बी ए के रूप में पढ़ा जाना चाहिए। आइए जानते हैं हमारी रोजमर्रा की जिंदगी में मिलने वाले इन दोस्तों के बारे में। कोण विभिन्न स्थानों पर बनते हैं। आइए निम्नलिखित अंग्रेजी अक्षरों के बारे में सोचें। A E F H K L M N T V W X Y Z. हम एक पेड़ के तने और शाखाओं के बीच में, एक दीवार के कोनों के बीच में, मेज के कोने पर, आर्मरेस्ट और कुर्सी की सीट के बीच में, अलमारी के कोने, टोकरी के कोने आदि सभी स्थानों पर कोणों को देख सकते हैं। आइए कोणों के प्रकारों के बारे में जानते हैं। कोण तीन प्रकार के होते हैं: समकोण, न्यून कोण, अधिक कोण। अब हम इन कोणों को अपने हाथों से बनाने का प्रयास कर सकते हैं। अपने हाथों को क्षैतिज रूप से अपने सामने सीधा रखें। उंगलियां आपके शरीर से दूर होनी चाहिए और आपकी नज़र के स्तर पर हों। हाथ फर्श के समांतर होने चाहिए। हथेलियां छत की ओर रखें और फैले हुए हाथ और आपके शरीर के बीच फिर से समकोण होगा।
अब अपनी बाहें अर्थात कोहनी और कलाई के बीच का भाग शरीर के कुछ इस प्रकार से पास लाएँ कि आपकी उंगलियाँ छत की ओर इशारा कर रही हों। आपकी बखोटी अर्थात कोहनी और कंधे के बीच का भाग ज़मीन से समानांतर होना चाहिए। प्रारंभ में आपकी बांह और बखोटी के बीच का कोण 90 डिग्री से अधिक होगा, अतः कोहनी पर अधिक कोण है। जैसे जैसे आप अपनी बाहों को मोड़ते हुए शरीर के पास लाएँगे और अपनी बखोट को फर्श के समानांतर रखेंगे तो आप देखेंगे कि कोहनी पर जो कोण है वो 90 डिग्री का है, अर्थात यहाँ पर समकोण है। अब इस स्थिति से अपनी बाहों को अपने कंधे के और भी करीब लाएँ। आपकी बखोट पहले की तरह फर्श से समानांतर होनी चाहिए। अब यह कोण 90 अंश से कम है, इसलिए कोहनी पर न्यून कोण बन गया है। यह दिलचस्प बात है कि कोहनी का जोड़ लगभग शून्य डिग्री कोण से 180 डिग्री तक कैसे चलता है। हम अलग-अलग कार्यों को करने के लिए कोहनी को भिन्न-भिन्न कोणों पर मोड़ते हैं। यही मानवीय शरीर की सुंदरता है। कोण मापन। हम जानते हैं कि हम ऊंचाई इंच या फीट में, वजन ग्राम या किलोग्राम में नाप सकते हैं। हम छोटी लंबाई नापने के लिए स्केल का उपयोग करते हैं, बड़ी लंबाई नापने के लिए एक टेप का उपयोग करते हैं। हम वजन नापने के लिए वजन जैसे पैमाने का उपयोग करते हैं। इसी तरह किसी भी कोण को नापा जा सकता है। हम कैसे तय कर सकते हैं कि कोण छोटा है या दूसरे कोण से बड़ा? किसी कोण को नापने के लिए जिस उपकरण का उपयोग किया जाता है उसे प्रोट्रैक्टर अर्थात कोण मापक, यह अर्धगोलाकार होता है। यदि हमें कोणों का नाप दिया गया तो हम प्रोट्रैक्टर अर्थात कोण मापक का उपयोग करते हुए कोण बना भी सकते हैं। आपने अपने कंपास बॉक्स में इस कोण मापक को देखा भी होगा। क्या आपको याद है कि हम रेखा को कैसे नापते हैं? हम स्केल पर लिखे शून्य चिन्हों को उस रेखा के आरंभिक बिंदु पर रखते हैं और फिर हम पूरी रेखा स्केल से मिलाते हैं। आरंभ बिंदु से अंत बिंदु तक रेखा की कुल लंबाई होती है। चलिए दोस्तों, अब नापने की इस प्रक्रिया के बारे में जानते हैं। कोण मापक को ध्यान से देखें। इसमें यह आधार रेखा होती है। बाईं से दाईं और शून्य से 180 तक संख्या होती है। कोण मापक 180 समान भागों में बटा होता है। स्केल पर प्रत्येक अंकित रेखा एक मिलीमीटर दर्शाती है। इसी प्रकार प्रत्येक भाग को एक डिग्री के रूप में जाना जाता है। एक डिग्री को एक डिग्री लिखा जाता है। हमने क्या सीखा? कोण की दो भुजाएँ होती हैं, उन्हें कोण की भुजाएँ कहते हैं। कोण की दोनों भुजाएँ एक उभयनिष्ठ बिंदु पर मिलती हैं। इस उभयनिष्ठ बिंदु को कोण का शीर्ष बिंदु भी कहते हैं।
इसी कोण को नापने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, उसे प्रोट्रैक्टर अर्थात कोण मापक कहते हैं। हम कोण मापक का उपयोग करके एक कोण भी बना सकते हैं। कोण मापक में 180 समान भाग होते हैं। प्रत्येक भाग एक डिग्री के रूप में जाना जाता है। स्वाध्याय। आकृतियाँ देखिए और कोणों के नाम लिखिए। एक, खुली हुई कॉपी या किताब का चित्र। अधिक कोण बनाओ। दो, खुले हुए फ्लैप का चित्र जो फ़िल्म के एक शॉट से पहले उपयोग किया जाता है। न्यून कोण बनाओ। तीन, ज़मीन में लगे बिजली के खंभे की आकृति समकोण को दर्शाने वाले दाएँ मुड़ने का प्रतीक।